हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है Jindal Steel and Power की तरफ से बम्पर भर्ती का ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी कर दी है और यहाँ पे अलग अलग टाइप के पदों के लिए वैकेंसी रहेगी। जैसे कि आपका जूनियर इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी देखने को मिलेगी, सीनियर इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, स्टोर डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी और कुछ यहाँ पे कमर्शियल डिपार्टमेंट में भी आपको वैकेंसी देखने को मिल जाती है। क्वालिफिकेशन क्या रहेगा वो मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं, इसको बड़े आराम से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने BTech कर रखा है तो भी आप एलिजिबल हैं, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी आप एलिजिबल रहने वाले हैं। एक परमानेंट Job आपको देखने को मिलेगा जिसका स्टार्टिंग सैलरी बहुत ही बड़ी आपको देखने को मिल जाता है। डिपेंड करेगा कि आप इंटरव्यू कैसा परफॉर्म करते हैं उस पर। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं बिल्कुल आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो अब अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में देख लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। 900 प्लस आपको लाइक करवाने हैं, अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन कमेंट करके ज़रूर से बता देना, जैसे कि आपकी ब्रांच कौन सी है, आपका ट्रेड कौन सा है, आपका पास आउट ईयर कौन सा है, आप फ्रेशर हो या फिर एक्सपीरियंस होल्डर हो, आप कौन से लोकेशन में Job को सर्च कर रहे हो, ताकि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर वही अपडेट प्रोवाइड करवा दूंगा और आपको फ़ायदा होगा। और अगर आप मुझसे वाकई में बात करना चाहते हैं, कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है कनेक्ट विथ मी का, और कमेंट बॉक्स में भी दे रखा है। वहां पे आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये टैब ओपन हो जाएगा और आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, email, WhatsApp, उस पर क्लिक करना है। डायरेक्टली आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं और बात कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सेलेक्टेड स्टूडेंट के लिस्ट को, तो यहाँ पे मैं अपडेट देता रहता हूँ जिन जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, तो यहाँ पे आप क्लिक करके उन बच्चों के लिस्ट को भी देख सकते हैं। और यहाँ पे ये वो बच्चे हैं जो कि आज टॉप MNC company में काम कर रहे हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली निकिता शर्मा की ऑफिशियली लिंक्डइन जो इन्होंने पोस्ट डाली उसको ओपन कर ली है। अब ये निकिता शर्मा कौन है, ये यहाँ पे Jindal Steel and Power की असिस्टेंट मैनेजर रहने वाली है और इन्होंने ही Job वैकेंसी डाली है 4 घंटे पहले। और यहाँ पे मैंने लिंक्डइन ओपन कर रखा है। अब यहाँ पे Jindal Steel and Power और इंडियन रेलवे का एक प्रोजेक्ट चल रहा है जो कि मेंटेनेंस डिपार्टमेंट से रिलेटेड ये प्रोजेक्ट है, उसके अंदर वैकेंसी निकाली है। डायरेक्टली यहाँ पे अप्लाई करने के लिए अप्लाई लिंक दे रखा है और यही अप्लाई लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा चुका हूँ। आपको अप्लाई करने का तरीका मैं आपको आगे बताऊंगा। लगभग यहाँ पे पहले देख लेते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या रहेगा।
तो यहाँ पे अलग अलग टाइप के डिपार्टमेंट रहेंगे। टेक्नो कमर्शियल का रहेगा, यहाँ पे आपका SNT का डिपार्टमेंट रहेगा, सेफ्टी का रहेगा, तो ये सारे डिपार्टमेंट यहाँ पे रहेंगे। क्वालिफिकेशन में आपको बता देता हूँ, डिप्लोमा कर रखा है एलिजिबल रहोगे, BB take कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हो। इवन यहाँ पे जो कमर्शियल डिपार्टमेंट है उसके अंदर आपका BCom वाले और ग्रेजुएट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी आप एलिजिबल रहोगे। एंड यहाँ पे बात की जाए अलग अलग टाइप का पोजीशन रहेगा। SNT department के अंदर वैकेंसी है, आपका सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन के अंदर, सेफ्टी डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी निकाली गई है, और आपकी यहाँ पे जो आपका मेंटेनेंस डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी है, और भी अलग अलग टाइप के डिपार्टमेंट रहेंगे, तो हम उसको आगे डिस्कस करेंगे। और आपका स्टोर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के अंदर भी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। इसका जो सिलेक्शन रहेगा वो आपका डायरेक्टली पहले आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्टेड होगा। अगर आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्टेड होता है तो जो आपने ईमेल आईडी डाल रखी है अप्लाई करते टाइम यहाँ पे, तो वो इस ईमेल आईडी पे आपको ईमेल आ जाएगा। सैलरी लगभग आपका यहाँ पे डिपेंड करेगा कि आप इंटरव्यू कैसा परफॉर्म करते हैं। डिप्लोमा का सैलरी लगभग 35,000 रुपये से लेके 40,000 रुपये के बीच में रहता है, और BB take का सैलरी लगभग 40,000 रुपये से लेके 45,000 रुपये के बीच में ये रहता है। और ये एक परमानेंट Job आपको देखने को मिल जाती है, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है उस तरीके को समझ लेना है। यहाँ पे इन्होंने अप्लाई लिंक दे रखा है। बेसिकली मैं आपको अप्लाई लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सिंपली आपको वहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा टैब ओपन हो जाएगा जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो अप्लाई करने के लिए मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है अप्लाई लिंक का, Jindal Steel and Power का। तो उस पर आपको क्लिक करना है, आपके सामने ये टैब ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकाला गया है जो कि रेलवे प्रोजेक्ट चल रहा है मेंटेनेंस के अंदर Jindal Steel and Power का, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। ये आपका गूगल फॉर्म दे रखा है, उसको आपको फिल करना पड़ेगा। अब कैसे आपको भरना है यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले ईमेल आईडी दे रखी है तो आपको अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पे डाल देना है। स्टार मार्क यहाँ पे दे रखा है तो वो आपकी मैंडेटरी रहेगी, वो आपको ईमेल आईडी यहाँ पे डालनी पड़ेगी। एंड यहाँ पे आपका आता है कि आपका नाम, तो आप अपने नाम को यहाँ पे डाल सकते हैं, जो भी आपका नाम है वो आपको डाल देना है। एंड यहाँ पे पूछा गया है नेक्स्ट में कि आपका क्वालिफिकेशन कौन सा है, तो अगर आपने यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है तो डिप्लोमा इन सिविल यहाँ पे आप टिक कर दीजिएगा। अगर आपने BB take कर रखा है सिविल में तो यहाँ पे आप टिक कर सकते हैं। ये आपका मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकाली गई है। कोई अदर क्वालिफिकेशन है, अदर का ऑप्शन डाल के यहाँ पे आप अपने क्वालिफिकेशन को मेंशन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक्सपीरियंस को होना बहुत ज़रूरी है, जो कि इन्होंने मांगा है, तो आप कुछ नहीं कर सकते। मिनिमम आपके पास 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो अगर आपने किसी कंपनी में या फिर किसी रेलवे प्रोजेक्ट में, कंस्ट्रक्शन की कंपनी में आपने कॉन्ट्रैक्ट बेस पे काम कर रखा है तो आप यहाँ पे एक्सपीरियंस को मेंशन कर सकते हैं। एक्सपीरियंस का होना मैंडेटरी है और यहाँ पे एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, तो यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा।
1 साल से लेके 5 साल का है या 5 साल से लेके 10 साल का एक्सपीरियंस है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे एक्सपीरियंस वाले भी हैं हमारे चैनल पे, तो उनके लिए भी अपडेट देना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको अपने एक्सपीरियंस को यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। फ्रेशर इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, मैं आपको पहले कह रहा हूँ 2024 में या फिर आप 2024 से पहले पास आउट हुए हो, आपके पास किसी टाइप का एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप इसमें एलिजिबल नहीं हो, अप्लाई नहीं कर सकते। वीडियो को छोड़ रहे हो तो कमेंट बॉक्स में ये भी बता दीजिएगा कि आपकी ब्रांच कौन सी है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, आपका यहाँ पे कौन से लोकेशन में आप Job को सर्च कर रहे हैं, ताकि नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको वो अपडेट प्रोवाइड करवा दूंगा। और वैसे मैंने आपको दे रखा है अपडेट, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं यूट्यूब चैनल पर। अब कौन से डिपार्टमेंट में आप अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे SNT में अप्लाई कर रहे हैं, techno commercial and store management में अप्लाई कर रहे हैं, OHE के अंदर कर रहे हैं, मतलब कि सेफ्टी डिपार्टमेंट में कर रहे हैं या PWI में कर रहे हैं, जो भी डिपार्टमेंट आपको ठीक लगे उसमें आप टिक कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आता है कि आपका करंट कंपनी कौन सा है, तो जिस कंपनी में भी आप काम कर रहे हो उस कंपनी का नाम आएगा यहाँ पे। एंड यहाँ पे करंट डेजिग्नेशन आ जाएगा, तो यहाँ पे आपका कौन सा पोजीशन है वो आपको डाल देना है। उसके बाद आता है कि आपका एज क्या है, तो आप अपने एज को यहाँ पे डाल सकते हैं। कौन से Job रोल के लिए आप यहाँ पे कौन से Job रोल पे आप काम कर रहे हैं उस कंपनी के अंदर, तो आप Job रोल मेंशन कर सकते हैं। रिज्यूमे यहाँ पे आता है, आप अपने रिज्यूमे को यहाँ पे अटैच कर सकते हैं, वो आपको अटैच करना पड़ेगा। और यहाँ पे फाइनली एक ऑप्शन मिल जाता है सबमिट का, तो आपको इस पर क्लिक करके अपने जो आपका ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है इस पर क्लिक करके आप सबमिट कर सकते हैं। तो ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर डायरेक्टली सबमिट हो जाएगा। तो ऐसे कुछ आपको यहाँ पे सबमिट करना है। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना है, कोई सवाल है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं, पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको Job की नीड है। कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी Job आप सर्च कर रहे हैं। ऑल the very best, जय हिंद।